Hello everyone, welcome to this YouTube channel of CTET Cracker. Friend, आज हम इंग्लिश Pedagogy के टेन क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं, जो कि ये सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर से लिए गए क्वेश्चन हैं। पिछले वीडियो मैंने वन टू फोर्टी क्वेश्चन को डिस्कस कर चुके हैं। आज हम क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन से स्टार्ट करने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन बोल रहा है कि the main responsibility of a language teacher as a facilitator. बोल रहा है कि जो मुख्य जिम्मेदारी होना चाहिए लैंग्वेज टीचर को एक फैसिलिटेटर के रूप में, वो क्या होना चाहिए। यानी सिंपल सा क्वेश्चन यहाँ पे देखिएगा, बोल रहा है कि मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी खोज रहा है किसका, लैंग्वेज टीचर का, यानी कि मुख्य जिम्मेदारी क्या होना चाहिए लैंग्वेज टीचर का। तो ए नंबर ऑप्शन देखते हैं कि to create a number of opportunity, कि बहुत सारे मौका को क्रिएट करना चाहिए फॉर द लर्नर्स के लिए, to use the language meaningfully, ताकि लर्नर्स लैंग्वेज को मीनिंगफुली यूज कर सके। तो ये नंबर तो ऑप्शन हो सकता है कि बहुत सारे मौका को उपलब्ध करवाना चाहिए। बिना बोला कि to provide a lot of information and make the learners to listen to it, कि बहुत सारे इन्फॉर्मेशन को प्रोवाइड करना चाहिए ताकि लर्नर उसे सुन सके। तो यहाँ पे सिर्फ लिसनिंग स्किल का बात किया जा रहा है, तो बी नंबर तो ऑप्शन नहीं होगा। सी नंबर बोला कि to strictly control the class and cover the syllabus quickly, कि क्लास को स्ट्रिक्टली कंट्रोल किया जाना चाहिए और सिलेबस को जल्दी से ख़त्म कर देना चाहिए, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। ये तो मुख्य जिम्मेदारी नहीं होता है कि सिलेबस जल्दी ख़त्म कर दिया जाए। डी नंबर बोला कि to read the lesson aloud and provide explanation for each line, कि लेसन को कसकर पढ़ना चाहिए और प्रोवाइड करना चाहिए एक्सप्लेनेशन, प्रत्येक लाइन को एक्सप्लेनेशन देना चाहिए। तो इसका जो ऑप्शन होगा ए नंबर सबसे बेटर ऑप्शन होगा कि जो मुख्य जिम्मेदारी होता है लैंग्वेज टीचर का, कि बहुत सारे मौका स्टूडेंट को दो, बहुत सारे मौका स्टूडेंट को देना चाहिए जिसमें कि लर्नर लैंग्वेज को अच्छे तरीके से तरीके से यूज कर सके। यानी कि फोर्टी वन का हो जाएगा option number A. Next question हम लोग देखते हैं forty two number. Forty two number question बोला कि आफ्टर अ स्टोरी टेलिंग सेशन, कि स्टोरी टेलिंग सेशन के बाद the learners asked to change the ending of the story. Learners से बोला जाता है कि स्टोरी का एंडिंग को चेंज करना है। This will help the learners. तो ये लर्नर को इसमें क्या मदद मिलेगा, इससे लर्नर को क्या मदद मिलेगा। यानी क्वेश्चन है कि टीचर कुछ एंडिंग और बताएँ, लर्नर से बोला जाए कि आपको कुछ अलग एंडिंग बताना है, तो इससे करने का उद्देश्य, इससे लर्नर को क्या फ़ायदा मिलेगा, क्वेश्चन ये है। तो ए नंबर बोला है कि अंडरस्टैंड ग्रामर बेटर, इससे ग्रामर पे अच्छी पकड़ आएगी। तो ए नंबर तो ऑप्शन नहीं होगा, यहाँ पे एंडिंग स्टोरी का बात किया जा रहा है, यहाँ पे ग्रामर का बात कर रहे हैं, तो ए नंबर तो ऑप्शन नहीं लेंगे। बी नंबर बोला है कि डेवलप लाइब्रेरी रेफरेंस स्किल, तो लाइब्रेरी का तो बात नहीं होगा, लिटरेसी रहता था हो सकता था। सी नंबर बोला कि इवेलुएट टीचर्स ओरिजिनलिटी, कि टीचर्स के ओरिजिनलिटी को इवेलुएट किया जाएगा, तो ये भी नहीं होगा यहाँ पे। तो लर्नर को क्या हेल्प मिलेगा, यहाँ पे टीचर का बात किया जा रहा है, तो सी नंबर भी ऑप्शन नहीं होगा। डी नंबर बोला कि बिकम इमेजिनेटिव एंड क्रिएटिव, कि इससे लर्नर को क्या मिलेगा, तो डी नंबर ऑप्शन हो जाएगा कि लर्नर यदि इससे क्या होगा कि अपना माइंडसेट लगा पाएगा, इमेजिनेटिव उसके बारे में सोचेगा कि किस प्रकार से स्टोरी को एंडिंग करना है, कुछ चेंज करना है, और क्रिएटिव मतलब कि अपना माइंड लगा कर उसको क्रिएट करेगा दूसरा एंडिंग को, यानी कि फोर्टी टू का हो जाएगा option number D. Next question लोग देखते हैं forty three number.
फोर्टी थ्री नंबर बोल रहा है कि young learners will enjoy a play included in the text book when they. बोल रहा है कि जो यंग लर्नर्स होते हैं वो प्ले को एंजॉय करेंगे जो कि टेक्स्ट बुक में शामिल है। कब करेंगे एंजॉय, मतलब क्वेश्चन है कि यंग लर्नर्स एक प्ले को कब एंजॉय करेंगे जो कि टेक्स्ट बुक में शामिल होगा। तो ए नंबर बोला कि listen to the teacher, teacher से सुनकर एंजॉय करेंगे। बी नंबर बोल रहा है कि इनेक्ट द प्ले, या प्ले को एक्ट करके, इनेक्ट का मतलब होता है एक्ट, मतलब उसी रूप में ढलकर उसी प्ले को कर कर एंजॉय करेंगे। सी नंबर बोला है कि get detailed explanation about the play from the teacher, या टीचर से एक्सप्लेनेशन जानेंगे उस प्ले के बारे में तब एंजॉय करेंगे। और डी नंबर बोला कि रीड द प्ले, प्ले साइलेंटली, कि साइलेंटली, साइलेंटली रूप से प्ले को पढ़ने के बाद एंजॉय करेंगे। तो ए नंबर ऑप्शन देख रहे हैं कि listen to the teacher reading the play, तो इससे सुनने से तो एंजॉय नहीं हो पाएगा, ए नंबर तो ऑप्शन नहीं होगा। और डी नंबर की साइलेंटली रूप से प्ले पढ़ने से क्या एंजॉय हो पाएगा, डी नंबर भी नहीं होगा। लेकिन सी नंबर बोला get detailed explanation about the play from the teacher, कि टीचर से एक्सप्लेनेशन प्राप्त करेंगे डिटेल रूप में। लेकिन इसका जो सबसे अच्छा ऑप्शन होगा बी नंबर, कि इनेक्ट द प्ले, लर्नर्स कोई प्ले को तब एंजॉय कर सकता है जब वह उसी प्ले को एक्ट करे अपने रूपों में, यानी कि फोर्टी थ्री को हो जाएगा option number B. Next question बोल रहा है forty four number, forty four number बोल रहा है कि student A and student B ask and answer question to complete a worksheet. बोल रहा है कि स्टूडेंट ए और स्टूडेंट बी क्वेश्चन आंसर पूछते हैं एक दूसरे से और वर्कशीट को पूरा करते हैं। दिस इज, तो यह किस प्रकार का एक्टिविटी है। ए नंबर बोल रहा है कि अन इंफॉर्मेशन ट्रांसफ़र एक्टिविटी, क्या ये एक इंफॉर्मेशन ट्रांसफ़र एक्टिविटी है। बी नंबर बोल रहा है रोल प्ले, या एक रोल प्ले है। सी नंबर बोल रहा है अन इंफॉर्मेशन गैप एक्टिविटी, कि यह एक इंफॉर्मेशन गैप एक्टिविटी है। या डी नंबर बोल रहा है कंट्रोल इंटरव्यू, क्या ये कंट्रोल इंटरव्यू है। यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, बोल रहा है कि स्टूडेंट ए और स्टूडेंट बी क्वेश्चन आंसर एक दूसरे से पूछ रहे हैं और एक वर्कशीट को पूरा कर रहे हैं। तो, तो इसमें गैप एक्टिविटी भी नहीं होगा कि उसमें दोनों के बीच में तो गैप नहीं रह रहा क्वेश्चन, तो ए और बी दोनों आपस में पूछ रहे हैं तो गैप तो उसमें नहीं होगा, तो गैप एक्टिविटी तो नहीं होगा। बी नंबर बोला कि रोल प्ले, तो रोल प्ले भी नहीं होता, रोल प्ले होता है कम्युनिकेशन करने के लिए, तो यहाँ पे तो कम्युनिकेशन भी नहीं किया जा रहा है, यहाँ पे वर्कशीट को पूरा करने का बात किया जा रहा है, तो बी नंबर भी नहीं होगा। डी नंबर बोला कंट्रोल इंटरव्यू, यहाँ पे इंटरव्यू भी नहीं हो रहा है क्योंकि यहाँ पे वर्कशीट को पूरा करना है, तो डी नंबर भी ऑप्शन नहीं होगा। ए नंबर ऑप्शन हो सकता है कि यह एक जो एक्टिविटी है ट्रांसफर इंफॉर्मेशन को अपने एक दूसरे को इन्फॉर्मेशन को ट्रांसफ़र करने की एक्टिविटी है, यानी कि फोर्टी फोर का हो जाएगा option number A. Next question हम लोग देखते हैं फोर्टी फाइव नंबर।
फोर्टी फाइव नंबर बोला है कि some research has shown that, कुछ रिसर्च ने यह दिखलाया है कि developing a student's native language skill leads to higher scores academically over the long term English. मतलब कुछ रिसर्च ने यह दिखा दिखलाया है कि जो स्टूडेंट का जो नेटिव लैंग्वेज का डेवलप किया जाता है वो सेकेंड लैंग्वेज के यूज के साथ किया जाता है। अब यहाँ पे a bilingual class would be characterised by, बोल रहा है कि जो बाइलिंगुअल क्लास का क्या विशेषता होगा। तो पहले समझ लीजिए बाइलिंगुअल क्या होता है। बाइलिंगुअल, बाई का मतलब होता है टू, लिंगुअल का मतलब लैंग्वेज, यानी कि दो लैंग्वेज को साथ में पढ़ाया जाता है। एक होता है नेटिव लैंग्वेज, नेटिव, और दूसरा होता है टारगेट लैंग्वेज। टारगेट लैंग्वेज करने का मतलब हुआ जो सेकंड लैंग्वेज हुआ। बाइलिंगुअल क्लास में होता है कि स्टूडेंट का नेटिव लैंग्वेज को यूज करके हम सेकंड लैंग्वेज को पढ़ाते हैं, यानी कि विशेषता उसका पूछ रहा है कि बाइलिंगुअल लैंग्वेज का, बाइलिंगुअल क्लास का क्या विशेषता होगा। तो बाइलिंगुअल क्लास का विशेषता होता है कि नेटिव लैंग्वेज को यूज करके हम किस लैंग्वेज को पढ़ाते हैं, टारगेट लैंग्वेज को पढ़ाते हैं। इसका देखिएगा फोर्टी फाइव नंबर ये ऑप्शन दे रहा है कि the use of students native language, कि स्टूडेंट का नेटिव लैंग्वेज को यूज करके in the second language class, यानी कि सेकेंड लैंग्वेज क्लास में सेकेंड लैंग्वेज को पढ़ाने के लिए हम स्टूडेंट का नेटिव लैंग्वेज का यूज करते हैं, तब बाइलिंगुअल क्लास उसी को बोला जाता है। यानी कि फोर्टी फाइव का हो जाएगा option number A. Next question हम लोग देखते हैं forty six number. Forty six number बोला है कि here is a list of task commonly included in language classroom. यहाँ पे कुछ टास्क दिया गया है जो कि इंक्लूडेड है किसमें, लैंग्वेज क्लासरूम में। बोला which of this sees children as active learner, इसमें से कौन सा जो लर्नर होगा एक्टिव लर्नर होगा। इन चार टास्क दिया गया है और चार हमको पता लगाना है कौन सा लर्नर जो है एक्टिव लर्नर है। तो ए नंबर बोल रहा है कि चिल्ड्रेन वर्क इन ग्रुप, कि चिल्ड्रेन ग्रुप में कार्य करते हैं to generate interpretation of poem, और पोएम का व्याख्या करते हैं। तो ग्रुप में जो भी कार्य होता है तो वह एक एक्टिव लर्नर का ही कार्य होता है, यानी कि और पोएम को भी इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं, व्याख्या कर रहे हैं, तो ये नंबर तो ऑप्शन होगा ही होगा। बी नंबर बोला कि चिल्ड्रेन केयरफुली मेमोराइज, मेमोराइज करने का तो बात करना ही नहीं है, बी नंबर तो ऑप्शन नहीं होगा। सी नंबर बोला कि children write answer to question given in the end of a poem, कि चिल्ड्रेन आंसर क्वेश्चन लिख रहे हैं पोएम के एंड में, तो ये भी एक्टिव लर्नर का बात नहीं है क्योंकि पहले से पढ़ लिए हैं उसी को देखकर उसको बनाया जा रहा है क्वेश्चन आंसर। डी नंबर बोला children carefully note down answer from the black board, कि ब्लैक बोर्ड से सावधानीपूर्वक नोट डाउन करना, तो ये भी एक्टिव लर्नर का पार्ट नहीं है। तो ए नंबर क्या हो जाएगा कि चिल्ड्रेन वर्क इन ग्रुप, जो वर्क इन ग्रुप में कार्य करते हैं और इंटरप्रिटेशन करते हैं किसका, पोएम का व्याख्या करते हैं, वो लर्नर जो होते हैं एक्टिव लर्नर होते हैं। फोर्टी सिक्स का हो जाएगा option number A. Next question लोग देखते हैं forty seven number.
फोर्टी सेवन में बोला कि the primary objective of using role play. तो रोल प्ले जो होता है, रोल प्ले होता है, इससे कम्युनिकेशन करने के लिए करवाया जाता है। कम्युनिकेशन यानी कि स्पेशली जो फोकस किया जाता है स्पीकिंग स्किल पे, स्पीकिंग स्किल पे इसमें फोकस किया जाएगा। तो यहाँ पे देखिएगा बोल रहा है कि जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव होता है रोल प्ले का वो क्या है। तो इसका देखिएगा कि to promote A number option की to evaluate dialogue writing skill, writing skill पे बात नहीं किया जाता है। जब भी रोल प्ले होगा तो किस पे बात किया जाएगा, स्पीकिंग स्किल पे। बिना बोला कि to promote reading habit, reading habit भी नहीं लेना है इसमें। सी ने बोला कि to improve the communication competence, यहाँ पे स्पीकिंग स्किल का चर्चा कर रहा है कि कम्युनिकेशन को बढ़ावा देने के लिए बोल रहा है। और डी ने बोला कि to develop acting talent, तो एक्टिंग, एक्टिंग टैलेंट भी नहीं होगा। तो इसका क्या हो जाएगा फोर्टी सेवन का ऑप्शन नंबर सी। यानी सिंपल से इसका याद कर लीजिए कि रोल प्ले जब भी होगा तो स्पीकिंग स्किल के लिए करवाया जाता है, यानी फोर्टी सेवन का हो जाएगा option number C. Next question हम लोग देखते हैं फोर्टी एट नंबर। बोल रहा भाई लिसनिंग मीन्स स्टेज, कि भाई लिसनिंग एक स्टेज होता है उसमें क्या होता है। तो लिसनिंग होता है तीन प्रकार के, एक होता है वाइल, वाइल होता है एक, सेकंड होता है बिफोर, और थर्ड होता है आफ्टर लिसनिंग, आफ्टर लिसनिंग। तो वाइल लिसनिंग उस लिसनिंग को बोलते हैं जिसमें टीचर लिसनिंग को इंट्रोड्यूस करता है, यानी कि टीचर पहली बार लिसनिंग को बच्चा के सामने रखता है तो उसको बोलते हैं वाइल लिसनिंग। इनकी इंट्रोड्यूस का जब भी बात होगा कि लिसनिंग को इंट्रोड्यूस करवाया जा रहा है तो वो, वो हो जाता है वाइल लिसनिंग। बिफोर लिसनिंग उसको बोलते हैं जब टीचर पहले से प्रिपरेशन करके आते हैं कि आज हमको क्या बच्चे के सामने पढ़ाना है और बच्चे उस अच्छे से सुन पाएंगे उस लिसनिंग को कि नहीं, यानी कि पहले से जब प्रिपरेशन करवा कर जो क्लास में करवाया जाता है उस लिसनिंग को बोलते हैं बिफोर लिसनिंग, प्रिपरेशन। एक होता है आफ्टर लिसनिंग। तो आफ्टर लिसनिंग उसको बोलेंगे जब हम यह पता लगाएं कि बच्चा किस लेवल तक लिसनिंग को अचीव किया है, यानी कि अचीव का बात होगा, अचीविंग, जब अचीविंग का बात होगा तो आफ्टर लिसनिंग। कि सिंपल सा है कि भाई लिसनिंग जब इंट्रोड्यूस करने के लिए बात बोलेंगे, बिफोर लिसनिंग जब प्रिपरेशन का बात बोलेंगे, आफ्टर लिसनिंग किसको बोलेंगे, जब अचीविंग का बात बोलेंगे तो उसको बोलते हैं आफ्टर लिसनिंग। यानी कि सिंपल सा देखिए बोला कि while listening means a stage, कि वाइल लिसनिंग एक स्टेज होता है, उसका मतलब क्या हुआ। तो इसका देखिए फोर्टी एट का ऑप्शन नंबर डी कि when listening activity is introduce, जब लिसनिंग एक्टिविटी को इंट्रोड्यूस किया जाता है तो उस लिसनिंग को क्या बोला जाता है, वाइल लिसनिंग बोला जाता है। यानी कि फोर्टी एट का हो जाएगा option number D.
नेक्स्ट क्वेश्चन लोग देखते हैं forty nine number. Forty nine number बोल रहा है कि class two sharing stories familiar experiences and interest. बोल रहा है ये क्लास टू का बच्चा है जो कि अपना स्टोरी को शेयर कर रहा है, एक्सपीरियंस को शेयर कर रहा है और इंटरेस्ट को शेयर कर रहा है, अपना गेस्चर को, अपना हाव भाव को शेयर कर रहा है। बोल रहा है कि इस किस का सब स्किल है, मतलब लैंग्वेज स्किल कौन सा है, लैंग्वेज स्किल का इसमें फंक्शन करवाया जा रहा है। तो यहाँ पे देखिएगा बोल रहा है कि अपना स्टोरी को शेयर करेगा, अपना एक्सपीरियंस को शेयर करेगा, यानी कि अपना स्टोरी अपना एक्सपीरियंस को अपने किसी से बताकर शेयर करेगा, यानी कि स्पीकिंग स्किल के बिना स्पीकिंग स्किल के वो बता नहीं सकता है। अपना गेस्चर को, अपना गेस्चर को किस प्रकार से करेगा सो, तो अपना स्पीकिंग स्किल के द्वारा करेगा। तो बोल रहा है किसका सब स्किल है, कि किसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी की स्पीकिंग स्किल का ये सब स्किल है, क्योंकि यहाँ पे स्टोरी बतलाना है, एक्सपीरियंस को बतलाना है, इंटरेस्ट को बतलाना है और गेस्चर को बतलाना है। यानी फोर्टी नाइन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं फिफ्टी नंबर। फिफ्टी नंबर बोल रहा है कि आफ्टर रीडिंग ए पोएम, कि पोएम पढ़ने के बाद a teacher involves learner in group work, कि टीचर जो है लर्नर्स को ग्रुप वर्क में कार्य करवाने के लिए बोलते हैं। One group write the summary of the poem, एक ग्रुप जो है पोएम के समरी लिखते हैं। Another draw a picture to depict the main theme, दूसरे जो पिक्चर को ड्रा करते हैं। Yet another sets the poem to music, और जो उसके अलावा हैं वो क्या करते हैं, पोएम के म्यूजिक को सेट करते हैं। This activity, तो यह एक्टिविटी किस प्रकार की एक्टिविटी है, तो देखिएगा कि विभिन्न प्रकार का कार्य करवाया जा रहा है विभिन्न ग्रुपों में, तो क्या हो जाएगा कि डाइवर्स एबिलिटी और इंटरेस्ट बच्चे के सामने पैदा किया जा रहा है। ये नंबर ऑप्शन इसको देखते हैं कि is a sheer waste of time, कि यह एक वेस्ट ऑफ टाइम है, तो वेस्ट ऑफ टाइम तो नहीं कर, वेस्ट ऑफ टाइम तो नहीं हो सकता है क्योंकि ग्रुप में बांट बांट कर कार्य करवाने के लिए बोला जा रहा है। बी नंबर बोला है कि caters to diverse ability and inter interest, कि बच्चों में विभिन्न एबिलिटी और विभिन्न प्रकार के इंटरेस्ट को पैदा किया जा रहा है, तो ये ऑप्शन तो हो सकता है बी नंबर। सी नंबर बोला कि aim at preparing the learners of assessment, कि लर्नर का ऐसे असेसमेंट पता चलेगा। या डी नंबर बोला कि बीस डिस्ट्रैक्ट, डिस्ट्रैक्ट तो नहीं किया जा रहा है, तो इसका हो जाएगा फिफ्टी का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि विभिन्न प्रकार के कार्य हो रहा है विभिन्न ग्रुप में। एक ग्रुप को बोला जा रहा है राइटिंग करने के लिए, दूसरे को समरी लिखने के लिए पोएम का, और तीसरे को बोला जा रहा है पिक्चर बनाने के लिए, और चौथे को बोला जा रहा है कि म्यूजिक, पोएम का म्यूजिक को सेट करने के लिए। यानी कि विभिन्न प्रकार के एबिलिटी करवाया जा रहा है और विभिन्न प्रकार के इंटरेस्ट इसमें उत्पन्न किया जा रहा है, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा फिफ्टी का option number B. I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.